Hey guys, this is Monika Singh and welcome back to our channel. कैसे हैं आप सभी? आज हम बात करने वाले हैं B.Ed 2ndyear की एक फ़ाइल के बारे में जिसका नाम है वर्किंग विद community, जो कि आपकी हिंदी लैंग्वेज में पहले प्रोवाइड की जा चुकी है और अभी आपकी इंग्लिश लैंग्वेज में। बहुत से लर्नर्स को इंग्लिश लैंग्वेज में वर्किंग विद community की फ़ाइल की ज़रूरत थी, तो इसके लिए कंटेंट आपका तैयार किया गया है और आपके सामने फ़ाइल हाजिर है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं लिखा हुआ है EPC-6 working with community, code है इसका E704 इंडेक्स, जिसमें हम छः पॉइंट्स कवर करने वाले हैं इस फाइल के अंदर। तो वही यहाँ मेंशन है। सबसे पहले meaning of community, what is community work, principles of community work, importance of working with community in B.Ed course, objectives of com- working with community and programs for the community welfare. जो कि लास्ट जो आपका पॉइंट है programs for the community welfare, ये आगे फर्दर और डिवाइड हो जाएगा जब आप इसमें तीन प्रोग्राम्स को मेंशन करेंगे। ठीक है, इसमें आप देखेंगे जो आपके ccsu के सिलेबस में दिया गया है EPC-6 में कुछ छः सात प्रोग्राम्स दिए गए हैं community वेलफेयर के लिए, जैसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ठीक है, क्लीन इंडिया ग्रीन इंडिया, छोटा परिवार सुखी परिवार, इस तरीके से। तो वो मेंशन है इसमें, और साथ ही उसमें से कोई तीन आपको उन, उनके बारे में डिटेल में बताना है। ठीक है, तो कुछ इस, इस तरीके से एक्सप्लेन किया गया है, जिसमें तीन में से एक के बारे में आपको बताया गया है, कोई दो आपको खुद करने होंगे। ठीक है, और बाकी जैसा आपके कॉलेज में इंस्ट्रक्ट किया गया हो कि कितने वेलफेयर प्रोग्राम्स के बारे में आपको इस फाइल में मेंशन करना है, एक दो या तीन, उसी अनुसार आप कर लेंगे। अगर एक है तो एक तो प्रोवाइड कराया ही गया है, और अगर दो या तीन हैं तो एक दो आपको जो भी एक्स्ट्रा है वो खुद से तैयार करना पड़ेगा। ठीक है, कोई मुश्किल नहीं है, कर लिया जाएगा। आप देखेंगे समझ में आ जाएगा कि ये जो पार्ट है, कंटेंट है उस, अ, वेलफेयर प्रोग्राम के बारे में, वो आपको गूगल करने पर आसानी से मिल जाएगा। ठीक, तो शुरू कर लेते हैं। और शुरू करने से पहले एक और बात, PDF आपको इसका टेलीग्राम से मिल जाता है। कोई भी क्वेरी का तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, डिस्कशन ग्रुप है उसे ज्वाइन कर सकते हो टेलीग्राम पर। ठीक है, और एक और बात है कि टेलीग्राम चैनल पर, जो मेन टेलीग्राम चैनल है उस पर PDF आप, आपकी जो भी वीडियो प्रोवाइड कराई गई है सबकी PDFs हैं, तो ध्यान से उसको सर्च किया करें। आप बहुत बार कहते हैं कि PDF नहीं मिल रहा है, PDF दीजिए, तो आप एक बार ध्यान से सर्च करेंगे, वहाँ जो आपका फाइल का नेम है उसी नेम से वहाँ, अ, मेंशन है। ठीक है, PDF तो आपको सर्च करने पे आसानी से मिल जाएगा। ठीक है, हिंदी में और इंग्लिश में जितने भी प्रोवाइड, अ, आपको वीडियो प्रोवाइड कराई गई हैं सबकी PDFs अवेलेबल है। ओके, और यहाँ ये वीडियो अगर हेल्पफुल लगता है तो लाइक कीजिए, फीडबैक दीजिए और शेयर कीजिए, क्योंकि आपके कहने पर जब थोड़ी सी मेहनत अब हम कर रहे हैं तो थोड़ा सा आपको भी करना चाहिए। ठीक है, क्योंकि मोटिवेशन मिलता है भाई, अगर फीडबैक देंगे तो पता चलेगा ना हमारा काम अच्छा है। अगर कोई प्रॉब्लम है, काम में कोई कमी लग रही है तो आप वो भी बता सकते हो। ठीक है, तो वो सुधार की जाए, किया जाएगा। लेकिन हेल्पफुल है, अगर आपकी थोड़ी सी भी हेल्प हो रही है तो फीडबैक दीजिए, लाइक कीजिए। ठीक है, तो देखेंगे सबसे पहले मीनिंग ऑफ Community। तो आप यहाँ पे येलो कलर से हाईलाइट हो गए मेन मेन हेडिंग्स जो आपके सिक्स हैं, और जो बीच में आपको और भी हेडिंग्स मिलेंगे वो उसके अंदर ही रहने वाले हैं, ठीक है। कैसे आपको दिखाई पड़ जाएगा अभी पता चल जाएगा। सबसे पहले मीनिंग ऑफ Community, तो मीनिंग हमने ये समझा दिया Community के बारे में यहाँ तक। इसके बाद में हमने बाद में डेफिनेशन और दे दी है दो, हम्म, देखिए दो डेफिनेशन दे दी गई हैं ये, ठीक है। पहली बोगार्डस के द्वारा, दूसरी मैकाइवर एंड पेज के द्वारा, ठीक। नेक्स्ट जो आपका हेडिंग है, नेक्स्ट जो पॉइंट रहने वाला है वो आपका है what is Community work. तो यहाँ आपको ऐसा ही मिल जाएगा, एक ही पेज पर आपको दो हेडिंग्स मिल जाएंगी, टॉपिक्स मिल जाएंगे, ठीक है। लेकिन आपने ऐसा नहीं करना है, आपने जब फाइल में बनाना है तो उसको अलग पेज से ही शुरू करना है, नया टॉपिक है ना, नया हेडिंग नए पेज से, ठीक है, जो मेन मेन हेडिंग से कम से कम वो। तो Community work के बारे में हम यहाँ बता रहे हैं। फिर एक रिपोर्ट के अनुसार यहाँ एक Community work को थोड़ा डिफाइन किया गया है और कुछ और पॉइंट्स बताए गए हैं जो Community work में इंक्लूड किए जाते हैं, ठीक है। आगे नेक्स्ट, नेक्स्ट पेज से ये शुरू कीजिएगा, principle of working with Community। तो यहाँ कुछ प्रिंसिपल्स की बात की जा रही है, ठीक है। पहले थोड़ा थ्योरी इसमें ऐसे बता दिया पैराग्राफ में, उसके बाद पॉइंट्स में यहाँ आगे फर्दर डिवाइड किया गया है, ठीक है। सेवन पॉइंट्स कुछ ये हैं प्रिंसिपल्स के। और फिर इंडिया में सिद्दीकी जी ने नाइनटीन नाइन्टी सेवन में ये कुछ एट प्रिंसिपल्स दिए थे, उनके बारे में यहाँ मेंशन किया गया है, ठीक। इसके बाद में नए पेज से शुरू करेंगे आप नेक्स्ट इस हेडिंग को, जो है importance of working with Community in B.Ed course. अब B.Ed course तो पूरा इसमें हर जगह मेंशन नहीं करना है, सीधा से ये बात की जा रही है कि स्टूडेंट बेसिस पर कॉलेज या स्कूल के लेवल पर आप किस तरीके से वर्किंग विद Community इंपॉर्टेंस है, है ना, इसकी तो कैसे काम किया जाता है, तो थोड़ा उसके बारे में हमने शुरुआत में बता दिया और फिर कुछ बेनिफिट्स बताए हैं वर्किंग विद Community के, ठीक है। इसी के अंदर ये पॉइंट्स हैं जो आपको देखने मिल जाएंगे, ठीक है, थर्टीन पॉइंट्स। इसके बाद में नेक्स्ट आपका हेडिंग आता है, नए पेज से आप शुरू करेंगे, objectives of working with Community, okay. तो यहाँ ये कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं, इलेवन पॉइंट्स, जो कि ऑब्जेक्टिव को बताते हैं कि क्यों आप कर रहे हैं वर्किंग विद Community के क्या उद्देश्य हैं, क्यों ज़रूरी है, क्या उद्देश्य है, जैसे कि Community में जो प्रॉब्लम्स हैं उनको जानना, उनको सॉल्व करने में हेल्प करना, ठीक है। अ, जैसे इलिटरेट पीपल्स हैं या कोई एनवायरनमेंट के बारे में, मतलब जो वेलफेयर प्रोग्राम्स हैं इन्हीं से जुड़े हुए होते हैं ना, तो सारी चीज़ें Community में आती हैं। नेक्स्ट आगे चलते हैं, तो प्रोग्राम्स की बात की जा रही है, तो ये नेक्स्ट पेज से आप शुरू करेंगे, programs for the Community welfare. तो इसके बारे में हमने सोशल वेलफेयर प्रोग्राम या Community वेलफेयर प्रोग्राम के बारे में हमने थोड़ा बताया। उसके बाद में नेक्स्ट आपके हमने ये बताया कि हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने कुछ वेलफेयर प्रोग्राम्स शुरू किए गए हैं, ठीक। ये वो प्रोग्राम्स हैं जो आपके सिलेबस में मेंशन है, ठीक है। तो कितने हैं ये, एट प्रोग्राम्स हैं कुछ, सेवन प्रोग्राम्स एक्चुअली ये फिर से लिख गया है एट्थ वाला, तो ये नहीं मेंशन करना है। सेवन प्रोग्राम्स हैं जिसमें से कोई तीन आपको, मतलब जैसे हमारे प्रोफेसर्स ने बोला था कि तीन प्रोग्राम इन उनके बारे में डिटेल में बताना है, ठीक है। कुछ चार पॉइंट्स हैं उनके बारे में जो कि मेंशन करने हैं कि हमने वो प्रोग्राम क्यों चुना, ठीक है, और फिर उसके बाद वो प्रोग्राम है क्या, स्कीम क्या है, इसके बाद उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, थर्ड पॉइंट और फोर्थ पॉइंट कि हमने उस प्रोग्राम के अंतर्गत सोसाइटी के लिए क्या किया, ठीक। तो इन सेवन में से कोई भी ले सकते हैं, लिटरेट इंडिया, क्विट माल न्यूट्रिशन, छोटा परिवार सुखी परिवार, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, green India, clean India and clean water, ठीक है। तो यहाँ हमने कुछ तीन प्रोग्राम्स इनमें से चूज़ किए हैं, जो है पहला बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, क्विट माल न्यूट्रिशन और ग्रीन इंडिया, जिसमें से हम सबसे पहले और एक ही प्रोग्राम के बारे में बात करेंगे जो है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। बाकी कोई भी आप दो ले लीजिए और उसके बारे में उसी तरीके से आपको मैं शो कर देना है, कंटेंट तैयार कर लेना है जैसे कि अभी बताया जा रहा है। आप मेंशन करेंगे, हेडिंग लग, डालेंगे प्रोग्राम की, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ डाल दी हमने, ठीक है। फिर पहला आपका जो पॉइंट है वो है why did I choose this program, मैंने ये प्रोग्राम क्यों चूज़ किया, ठीक। तो उसके बारे में हमने बता दिया कि मेरे मन में क्या बात आई, क्या विचार थे जिसकी वजह से मैंने ये प्रोग्राम चुना है, तो यहाँ आपको वो देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद में सेकंड हम बताएंगे कि what is this scheme, scheme क्या है ये। तो मैंने स्कीम में इंट्रोडक्शन बता दिया है, गवर्निंग बॉडीज़ बता दी हैं इस स्कीम के लिए और स्कीम की डिटेल्स बता दी हैं, ठीक है। ये सेकंड पॉइंट हो गया। इसके बाद में थर्ड हमको यहाँ मेंशन करना है ऑब्जेक्टिव्स ऑफ दिस प्रोग्राम. तो हमने यहाँ ऑब्जेक्टिव्स बता दिए कि क्या उद्देश्य है इस प्रोग्राम के, ठीक है, कि गर्ल चाइल्ड की एजुकेशन को क्या है बढ़ाना, हम्म, जो जेंडर बायसनेस है उसको कम करना, और बच्चे की जो सेफ्टी सर्वाइवल है उसको इंश्योर करना, गर्ल चाइल्ड को प्रोटेक्ट करना, ठीक है, और सोशली फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट बनाना, हम्म, ये सारी चीज़ें इनके ऑब्जेक्टिव हो जाएंगे यहाँ तक। इसके बाद में नेक्स्ट जो लास्ट यहाँ पॉइंट मेंशन करना है फोर्थ पॉइंट प्रोग्राम के लिए, वो है why did I what did I do for the community under this program. मैंने community के लिए इस प्रोग्राम के अंदर uh, अंतर्गत क्या किया। तो कुछ जो भी आपके मन में आ रहा है या जिस तरीके से आप करना चाहते होंगे, ठीक है, नहीं कर पाए हैं तो कुछ ऐसे विचार आप डाल दीजिएगा यहाँ पर, ठीक है ना। तो है तो आपके विचार ना, तो चाहे आप करना चाहते हैं, आपने कुछ किया भी हो तो वो भी हम मेंशन कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपका ये प्रोग्राम जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। ऐसे ही यही फोर पॉइंट्स मेंशन करने हैं आपको बाकी दो प्रोग्राम्स के लिए जो भी आप लेंगे। तो why did I choose this program या why do I choose this program, फिर what what is this scheme, scheme के बारे में, फिर इसके ऑब्जेक्टिव और फिर इसके लिए आपने क्या किया, ये चार चीज़ आपको मेंशन करनी है, ठीक है। तो ये फाइल आपकी यहाँ ही कंप्लीट हो जाती है। कोई भी क्वेरी आप पूछ सकते हो, इसका PDF टेलीग्राम से मिल जाएगा, पता है आपको, और हेल्पफुल है तो शेयर कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, थैंक्स फॉर वॉचिंग।